कौन जीत रहा है यूपी सबसे सठीक एक्जिट पोल साथ मार्च शाम 6 बजे से लगा थार सिर्फ और सिर्फ यूपी तक पर नमस्कार आप देख रहे हैं अन्पी तक मैं हुआ कांग्श थाकुड रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध छिड़ा हुआ है कई भारती चात्र जो यूक्रेन गए थे MBS की पढ़ाई के लिए वो अब वापस लोट गए हैं लेकिन सबसे बड़ा सवाल है सामने उनकी पढ़ाई को लेकर मध्यप्रदेश के भी कई चात्र यूक्रेन गए थे MBS की पढ़ाई के लिए लेकिन अब वो वापस अपने देश आ गए हैं लेकिन अब उनके सामने आगे की पढ़ाई को लेकर सवालिया निशान खड़ा हो गया है और इसी पूरे मुद्दे के ऊपर मध्यप्रदेश, कॉंग्रेस के नेता और मध्यप्रदेश के पूर्व सीएम दिगविजा सिंग ने पीएम मोधी को एक पत्र लिखा है अपने पत्र में पीएम मोधी ने मांग की है कि सरकार को इन सभी छात्रों की आगे की पढ़ाई का खरचा उठाना चाहिए और ऐसी कोई योजना लेकर आनी चाहिए जिससे कि यूकरेन से जो लोटे हुए चात्र है भारती चात्र है उनकी M.B.B.S. की यानि की डॉक्टरी के आगी पढ़ाई आगे की जो पढ़ाई है वो प्रदेश में और देश में ही जारी हो सके आपको बता दे की चात्रों की समस्या को देखते हुए राजसभा सांसर दिग्विजर सिंग ने P.M. मोदी को लिखे पत्र में कॉंग्रेस सांसर ने लिखा है की रूस और यूकरेन के बीच चल रहे है यूद्ध की समय यूकरेन में पढ़ाई कर रहे है भारत के हजारों संकत दिनों दिन बढ़ता जा रहा है फिलहाल यूद्ध विराम की संभावना नजर नहीं आ रही है ऐसी स्थिती में यूकरेन में फसे मेडिकल चात्रों के सामने अपनी पढ़ाई जारी रखने पर अपसंशय बना हुआ है उन्होंने आगे लिखा कि यूकरेन में मेडिक मेडिकल शिक्षा लेने गए चात्र अपने भविश्य को लेकर चिंतित है रूस के हमलों में शैक्षनिक संस्थान भी शर्तिगरस्थ हो गए है फिलहाल ना तो यूद्ध समाप्त होने की संभावना नजर आ रही है और यूकरेन में चल रहा यूद्ध अगर खत्म भी हो जाता है तो वहां के मेडिकल कॉलेज के शीग्र प्रारंब होने की कोई संभावना नजर नहीं आ रही है पियम मोदी से अधिविजय सिंग ने अपील करते हुए लिखा कि चिकित्सा शेत्र में देश को सेवाएं देने के तयार हो रहे इन हजारों चात्रों के भविश्य क के लिए एक विशेश योचना बनाएं और देश में चल रहे है समस्त शासकिय के साथ साथ नीजी मेडिकल कॉलेजों में ऐसे छात्रों को में दाखिला दिलवाएं साथ नों ने लिखा कि ऐसे सभी सूडेंट्स की फीज भारत सरकार को अपनी ओर से जमा करनी चाहिए इन चात्रों के परिवार पहले ही बड़ी धनराशी एड्मिशन के नाम पर खर चुके हैं ये मध्यम वरगी परिवार देश के नीजी मेडिकल कॉलेज में अपने बच् स्वदेशी मेडिकल स्टूडेंट प्रवेश योजना बनाएं साथ ही एक अभियान चलाकर सभी चात्रों को उनकी सुविधा अनुसार एड्मिशन भी दिलाएं आपको बता दे कि भारत के लगभग 20,000 चात्र यूक्रेन में MBBS की पढ़ाई कर रहे थे जिनमें मध्यप्रदेश के 100 से अधिक चात्र वापस मध्यप्रदेश सकोशल लौट चुके हैं इनके सामने अपने आगे की पढ़ाई को लेकर बड़ा संशय बना हुआ है और ऐसे ही वक्त पर विगिजे सिंग ने ये पत्र जो है PM मोधी को लिका है जिससे कि इन बच्चों की पढ़ाई है वो आगे जारी रह सके इस पत्र पर क्या कुछ रिस्पॉंस PM आफिस की तरफ से आएगा ये तमाम अपडेट्स MP तक आप तक सबसे पहले पहुचाएगा मध्य प्रदेश से जुड़ी तमाम ख़वले बने रहें MP तक कि साथ